युक्रेन से है जहाँ पर युक्रेन जंग में बुरी तरह से फस शुका है अमेरिका और नेटो से नए घाता खतियार अभी तक युक्रेन को नहीं मिल पाएं लेकिन इधर पूतीन का रूस युक्रेन की जमीन को रौंदते हुए कबजा करता जा रहा है लेकिन इस भीश के इस कदम को स्यूसाइड मिशन कहने लगे हैं देखिए रेपोर्ट दस हजार किलोमेटर में रूस की कप्र आठ सो से ज्यादा दिनों की जंग के बाद भी युक्रेन रूस को हरा ने ही पाया है आठ सो दिन के बाद भी युक्रेन रूस के कबजे से अपनी जमीन चुड़ा नहीं पा रहा है वहीं दूसरी तरव आठ सो दिन बाद रूस ने युक्रेन के एक लाग उननीस हजार किलोमेटर इलाके पर कबजा कर लिया है भले ही युक्रेन दावा करे कि उसने पांच लाग के करीब रूसी सेनिको को मार डाला है लेकिन हकिकत में रूस जमीन पर युक्रेन और 32 देशों से बने नेटो पर बहुत भारी पड़ रहा है इस वक्त युक्रेन रूस से जंग जीतने के लिए नहीं लड़ रहा है बलकि खुद को बचाने के लिए रूस से मकाबला करने की कोशिश में लगा है युक्रेन के खारकी और अब दिविका पर रूस ने वैसे भी अपना कंट्रोल बना लिया है लेकिन इधर अमेरिका और नीटो से आने वाले हधियारों का इंतजार कर रहे रश्पती जेलिंस्की ने रूस के खिलाव आखरी दाओं भी खेल दिया है रूस के खिलाव युक्रेन का आपरेशन बॉडर युक्रेन के दाओं के मताबिक युक्रेन ने रूस के साथ अलग अलग छोटे और बड़े बॉडर पर अपनी पूरी फाजी ताकत को लगाना शुरू कर दिया है खबर के मताबिक अगर कुल बॉडर की लंबाई चोड़ाई और वर्ग किलोमेटर में जोड़ा जाए तो युक्रेन ने 10,000 किलोमेटर इलाके में किले बंदी करना शुरू कर दी है रूस की सेना भी बिना रोक टोक के युक्रेन के बॉडर को रौनते हुए आगे बढ़ रही है लेकिन अब युक्रेन ने 10,000 किलोमेटर के बॉडर पर टैंक ब्रिगेट, बंकर और रॉकेट ओप्स के जरिये बॉडर पर रूसी सेना के लिए मौत का बॉडर तैयार कर दिया है युक्रेन का दावा है कि ऐसा करने में एक ही दिन में रूस के 1500 से ज्यादा सैनिक मारे गए है रेप, द्रोनी, नाशा राकेतना प्रग्रामा, नाशा प्रोती दीया रोसी केरोवनें अव्याबोंबां Складна тематика, і якщо по реп, по дронах, по ракетній програми, ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити युक्रेन भले ही इस हमले पर इतरा रहा हो, लेकिन हकीकत में युक्रेनी सैना रूस के सामने टिक नहीं पा रही है पिछले 72 घंटे में भीशन हमलों से, पुतिन ने जिलिंस्की को दिखा दिया है कि युक्रेन को अमेरिका और नेटों के 32 देश मिलकर भी बचा नहीं पाएंगे पिछले 72 घंटे में रूसी सैना ने दिखा दिया है कि वो अमेरिका के एर डिफेंस सेस्टम, मिजाइल और रॉकेटों को कैसे तबाख कर सकता है रूस युक्रेन पर अब निरना एक जीत की तारा बढ़ चुका है पिछले 800 से ज़्यादा दिनों से चल रही रूस युक्रेन जंग का नतीजा अगर एक लाइन में पूछा जाए क्या रहा तो साब कहा जा सकता है युक्रेन कागजों में जीत रहा है और रूस जमीन पर बाहा झाल Herrn ओ करेना लुक्रेन का बाहए जिरल ऑुक्राशा का जाए इन JUL, इयुक्राव एक सिर रहा है ही dran प मेरा लुक्रेन बाल 22,ifiques та बणकि राम बिरल पोग्षरा continuity जमीन पर रूसी हमलों ने युक्रेन के चीथड़े उड़ा कर रख दिये हैं पांचुई बार रूस का राश्टपती बनने के बाद से अचानक रूस के हमले युक्रेन पर पांच गुनात तेजी से हो रहे हैं जानकारों के मताबिक 24 फरवरी 2022 के बाद से पहली बार रूस ने इतने भीशन हमले किये हैं युक्रेन के राश्टपती जेलिंसकी तक मान चुके हैं कि इस वक्त हारकीव में रूस के हमले चारो तरफ से हो रहे हैं रूस के फाइटर जेट और ट्रून युक्रेन में घुसकर हमले कर रहे हैं जमीन पर टैंक पैदल सेना तो खाना और रूसी रॉकेट आर्मी में युक्रेनी सेनिकों की कमर तोड़ कर रखती है हैरानी की बात तो ये है कि पिछले 48 गंटे में रूस ने समंदर से मौजूद अपनी पंडूबी से बुलावा बिलिस्टिक मिजाईल जिसे आरेसम 56 के नाम से भी जाना जाता है उससे भीशन हमले किये है हम आपको बताएंगे कि रूस ने खारकी में कितने इलाखे पर कबज़ा कर लिया है लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि पुतिन ने अपनी बुलावा मिसाईल को कितनी दूरी से युक्रेन पर हमला करने के लिए इस्तमाल किया है रूसी मीडिया के दावों के मताबे बुलावा यानि RSM 56 एक ICBM है जिसे पुतिन ने युक्रेन के खिलाव इस्तमाल किया है दावा किया जा रहा है कि रूसी सेना ने पूर्वी काम चटका प्राइद्वीप पर हजारो किलोमेटर दूर युक्रेन पर बुलावा मिसाईल से हमला किया है लगभग 56 किलोमेटर दूर से रूसी पंडुबी ने इतके बाद एक कई बुलावा मिसाईले तागी जिन्होंने युक्रेन के खारकीव में भारी तबाही मचाई है जिलिंस्की रूस की बुलावर मिजाईल के हमले से बुरी तरह से गबरा गए है पिछले 24 गंटे से रूसी सेना इसी तरह से युक्रेन के पांच लाखों में भीशन हमले कर रही है हालात ये हो गए हैं कि युक्रेन के डॉनेस्क, खेरसौन, खारकी, सुमय, डॉनबास इलाके में रूसी सेना ने जमीन और आस्मान से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं आग बरसाते रॉकेट, कोहराम मचाती तोप के गोले, खारकीव में धर धराते रूसी टैंक ने युक्रेनी सेना के चीथड़े उड़ा दिये हैं ये तस्वीरे साब दिखा रही हैं कि रूस कितने भीशन हमले पिछले 24 गंटे से युक्रेन के पांच इलाकों में कर रहा है जरा इस वीडियो को भी देखिए, रूस के भीशन हमले के बाद तबाख खारकीव के रियाशी इलाके रूसी आग में जल रहे हैं हालात ये हैं कि यहां युक्रेन के लोग तेजी से इलाके खाली कर रहे हैं इस वक्त युक्रेनी सेना जंग लड़ने से ज़्यादा अपने लोगों को बचाने में चुटी है बसे भर भर कर लोगों को रूसी हमलों से बचाया जा रहा है हारती युक्रेन ने भी रूस पर कुछ ऐसे हमले किये हैं जिसकी कलपना रूस ने कभी नहीं की थी अमेरिका ने युक्रेन को बेहद लबी दूरी तक मार करने वाली ऐसी मिसाले दी है जो पिछले 24 घंटे में रूस के लिए यमराज बंच की युक्रेन ने रूस के कभजे में मौजूद क्राइमिया पर लंबी दूरी वाली आठ एटी ऐसी मिसालों से हमला किया है क्राइमिया में हुए युक्रेन के इस हमले में रूस का स्पेस रेडार स्टेशन तबाह हो गया है युक्रेनी समर्थकों ने दावा किया है कि रूस का एर डिफेंस सिस्टम आठ एटी ऐसी मिसालों को रोक नहीं पाया जिसके वज़ा से रूस के स्पेस रेडार स्टेशन में मौजूद दरजनों रूसी सैनिक मारे गए हैं 2014 से युक्रेन के क्राइमियां पर रूस का कबजा है लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि रूस पर युक्रेन ने अमेरिका की एटी ऐसी मिस के जरीए घातक और भीशन हमला किया है कुल मिलाकर युक्रेन अब जम के उस दोर में पहुंच चुका है जहां या तो युक्रेन जीतेगा या फिर रूस पूरे युक्रेन को तबाह कर देगा